पश्चिम यूपीमध्ये शेतकरी कोणाच्या बाजूने कौल टाकणार हे बघावं लाग लागणार आहे. आपल्यासोबत आहेत किसान नेता राकेश टिकैत जी. टिकैत जी से हम जानेंगे. टिकैत साहब, सीएम योगी यहाँ पे आ गए और बोले कि जो गर्मी है वो कम कर देंगे, ठंड बढ़ा देंगे.
अब पता नहीं कहीं के लिए ठंड बढ़ा रहे, गर्मी है तो सर्दी का मौसम है।
अच्छा.
उनके बयान में ही कुछ गर्मी सी ज्यादा लग रही है वो तो.
ओके.
हाँ तो मुख्यमंत्री को इस तरह की इतनी भाषा का इस्तेमाल करना चाहिए.
अच्छा अच्छा.
हाँ।
ऐसा क्यों लग रहा है कि मतलब कि अ, 2013 के बाद और इस बार ज़्यादा ज- लग रहा है कि बीजेपी को विकास के मुद्दों पे चुनाव लड़ना चाहिए, लेकिन ऐसे स्टेटमेंट क्यों आ रहे हैं?
भाई मुजफ्फरनगर में ये चाहते हैं कि स्टार्ट हो जाए यहाँ पे हिंदू मुस्लिम जिन्ना, इससे स्टार्ट हो लोग झगड़ा करें और एक देश में माहौल फिर बन जाए. लेकिन अब तो लोग समझदार हो गए यहाँ पे.
अच्छा.
हाँ, यहाँ बेवकूफ़ आदमी नहीं है, बोले था समझ गए वे.
अच्छा.
जो लोग लड़ाना चाहते हैं.
ओके.
हाँ, तो अब नहीं कोई लड़ता यहाँ पे.
अच्छा, क्या जिन्ना या गन्ना, मतलब कि कौन किसान?
गन्ना.
अच्छा.
भाई सरकारी जिन्ना है और किसान का, जनता का गन्ना है.
हाँ. अच्छा ओके.
हम्म।
गन्ने के मुद्दे पे किसान इस बार क्या है कि पश्चिम यूपी में जो समीकरण अखिलेश ने और आरएलडी के साथ मिलकर किया है वो सक्सेसफुल हो पाएगा, ऐसा लग रहा है आपको?
अब हमें नहीं ज़्यादा जानकारी, हम पॉलिटिक्स से दूर हैं.
अच्छा.
हाँ, हम तो मुद्दों पर बात करें जो करें, तो हम पॉलिटिक्स कौन किसके साथ लड़ रहा किसका वो, हमें ज़्यादा जानकारी नहीं इसकी.
तो किसका मुद्दा यहाँ पे चलेगा, क्योंकि जब वोट डालने लोग जाएंगे तो क्या सोच
वोट डालने जाएंगे तो विकास का मुद्दा.
अच्छा.
वोट डालने जाएंगे तो झगड़ा कौन करवाना चाहता है, देश को समाज को कौन तोड़ना चाहता है, तेरह महीने आंदोलन किस सरकार के खिलाफ रहा, ये रहेगा.
हम्म.
फसलों के रेट कम है, बिजली के रेट बहुत ज़्यादा है, तो ये मुद्दे रहेंगे.
अच्छा. अच्छा.
गैस का सिलेंडर की कीमतें बढ़ी हैं, लोगों पे परचेजिंग पावर नहीं है, पैसा ख़त्म हो गया, स्कूल बंद है, तो ये सारे इशू रहेंगे.
हाँ. हाँ. अच्छा.
हॉस्पिटल का रहेगा इशू, मरते हुए लोग रहेंगे, बगैर ऑक्सीजन के लोग तड़पते हुए रहेंगे.
अच्छा अच्छा. अच्छा.
यहाँ कोई नहीं मिला जब एम सरकारें के लोग यहाँ कोई नहीं मिला जब ऑक्सीजन चाहिए थी उनको.
अच्छा. ओवैसी ने एंट्री की है अब इस बार?
वो तो इनका रिश्तेदार है बीजेपी का.
अच्छा क्या रिश्ता लगता है?
हाँ चाचा चाचा है इनके, चाचा. हाँ इनके, हाँ, आपस में रिश्तेदारी है इनकी.
अच्छा ओवैसी अच्छा. अच्छा, तो वोट अच्छा, वोट बांटने के लिए वो मैदान में उतरेंगे.
बीजेपी का चाचा जान है वो. हाँ, वोट वोट बांटने के लिए.
अच्छा, उनके ऊपर हमला भी हुआ, बहुत हल्ला मचा.
हाँ होगा होगा, गलत चीज़ है, हमला किसी पे भी होना तो उसकी जांच होनी चाहिए पूरी.
अच्छा, ओके. लेकिन मायावती क्यों चुप है, क्योंकि उनका कोई उनका बड़ा है।
हाँ मायावती भी चुप।
क्या परिणाम होगा? मायावती चुप है तो। आप लोगों में घूमते
बीजेपी को फ़ायदा हो जाएगा।
अच्छा।
हम्म।
मतलब कि मिली भगत लग रही है कुछ?
हाँ लगेगा। मिली भगत तो नहीं कुछ कागजों से शायद कोई लोग बताते हैं कि ईडी से उससे डरा दियो, इस तरह का लगता है कुछ।
अच्छा। अच्छा। अगर मायावती साथ में आती तो अखिलेश को ताकत मिल जाती है।
हाँ चार पाँच इकट्ठे हो जाए तो ज़्यादा ताकत से मिल जा।
अच्छा ओके। लेकिन अ, फिर अभी की जो राजनीति है जयंत को जयंत चौधरी एक नया चेहरा सामने उभर कर आ रहा है। हम लोगों में घूम रहे तो जयंत चौधरी के बारे में लोगों के मन में क्रेज दिखाई दे रही है इस बार।
हाँ नहीं ठीक है, जिसमें जो दिखाई दे रहा है, ये तो आस्था का सवाल है।
अच्छा।
आस्था है, किसकी आस्था किसमें है? आस्थाएँ ना चेंज होती, आस्था एक घटती बढ़ती रहती है।
अच्छा। अच्छा।
हाँ बदलती नहीं।
अच्छा। वो सिंपैथी जो है उनके पिताजी जाने के बाद वो भी अच्छा ऐसा लग रहा है कि इस बार जाट जो है कम्युनिटी वो पूरा इकट्ठा हो गई है ऐसा दिख रहा है।
हाँ उनकी उनकी भी है। एक महीने से चल रहा है, किसी बिरादरी को बहुत हाईलाइट करा जा रहा तो जिसको ज़्यादा हाईलाइट करा जाता है उसका इलाज करने का षड्यंत्र होता है ये।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
किसी एक बिरादरी का नाम ले रहे पूरा मीडिया चैनल सरकार, तो उसे बिरादरी को चौकस हो जाना चाहिए कि वो टारगेट पे है, ज़्यादा हाईलाइट पे है।
हम्म हम्म अच्छा। अच्छा। <laughs> अच्छा।
हाँ हाँ, जो बल्ब ज़्यादा तेज जलेगा वही फ्यूज होगा, तो वही बच कर ये और इनसे सरकार के एजेंडे में है या एक बिरादरी।
और एक अच्छा। अच्छा।
हम्म।
तो जो बिजली का भी मुद्दा आया था तो उसके ऊपर क्या किस तरह से आप देखते हैं?
बिजली महँगी है, बारह रुपये पंद्रह रुपये आस वो है, वो हरियाणा में है और यहाँ एक सौ पिछहत्तर है, तो ज़्यादा अंतर है, बारह गुना का अंतर है।
हम्म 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 हम्म
हाँ बिजली तो एक ही है।
अच्छा।
हाँ।
लेकिन जी हर बार सवाल यही उठाया जा रहा है कि आप क्यों नहीं चुनाव के मैदान में आते? क्योंकि जो आप जिन
नहीं, चैनल वाले क्यों चुनाव नहीं, जी न्यूज वाले क्यों चुनाव नहीं लड़ते? आप लड़ लो, अपना घर का चैनल बना दो।
अगर वहाँ पे सक्सेसफुल हो रहे ये मॉडल मैं पूछ रहा हूँ कि अगर आप बोल रहे हो कि किसानों में गुस्सा है तो यहाँ पे वो गुस्सा को इनकैश करने के लिए कोई पॉलिटिकल पार्टी
हम तो सड़क पे ही कर लेंगे गुस्सा इनकेस।
अच्छा।
हाँ सड़क पे ठीक हो।
सड़क पे ही लड़ेंगे।
हाँ सड़क पर ठीक।
अच्छा।
हाँ वहाँ से आवाज़ ठीक सुनाई देती है।
अच्छा अच्छा। एक और एक अलग सा सवाल। जो किसान आंदोलन का असर जो है वो गांव-गांव में दिखाई दे रहा है क्या? आपको क्या लगता है कि किसान आंदोलन एक वजह बना है क्या कि दो कम्युनिटी को इकट्ठा आने में?
यहाँ तो सभी इकट्ठा, जो गांव के लोग हैं सब इकट्ठे ही हैं अभी तो।
अच्छा।
हम्म।
मतलब कि भाईचारा पहले जैसा?
हाँ ठीक है।
अच्छा, लेकिन पोलराइजेशन तो पूरा गर्मी सभाओं में दिख रही है बीजेपी के और अंदर।
हाँ पता नहीं दिख रही होगी, हम तो जाते नहीं किसी में, हमें जानकारी नहीं जाते नहीं।
अच्छा, ओके। चंद्रशेखर रावण जो है वो भी घूम रहे हैं, वो कहते हैं कि दलित यूथ जो है हमारे पीछे है।
अब पता नहीं हमें ज़्यादा इनकी नहीं रहती है, हम किसी उस पर दलित पे इस पे किसी कम्युनिटी उस पर नहीं बात करते। हमारा गांव गरीब किसान ये हमारे इशू है।
अच्छा अच्छा, और एक हाँ बोलिए।
हाँ हम तो पूरे देश भर में जाएंगे इलेक्शन के बाद में, तो वहाँ पे फिर मुद्दे उठाएंगे सब।
अच्छा, दूसरी एक बात कि अमित शाह जी ने जो बीच में मीटिंग ली सभी बड़े जाट नेताओं की, किस तरह से देखते हैं?
हाँ हम तो किसी कम्युनिटी की वो हम करते नहीं, हमारा संगठन नहीं है वो।
अच्छा
हाँ किसी कम्युनिटी का संगठन नहीं, हम तो किसानों का संगठन चलाते हैं।
अच्छा
वो उन सब जो अगर कोई उसका अध्यक्ष होगा कोई ना कोई वो बताएगा इस पे।
अच्छा, लेकिन पॉलिटिकल पार्टियां भी अब उन नेताओं को मतलब कि चुनाव आते ही बोला रही चाय पे।
हाँ हाँ कर आप बुला ले, चाय पे बुला ले, बुला ले।
अच्छा, किस तरह से देख रहे हैं आप ये?
अब पता नहीं जब हम उसमें गए ही नहीं तो कैसे बतावें, हमको तो बुला नहीं।
अच्छा
किसान तो पिछले साल 22 जनवरी में बातचीत हुई थी, तो हुई नहीं अभी बात एक साल से हमारे तो सरकार से।
अच्छा अच्छा, क्या दिख रहा है इस बार बदलाव कुछ हो रहा है?
हाँ अब जानकारी ज्यादा है नहीं इसकी, बदलाव कुछ नाराज तो कुछ जनता लगे गांव की।
अच्छा, शेतकरों किसानों के में तो बिल्कुल।
हाँ लगे, हाँ कुछ नाराजगी सी लगे।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। आ, किसानों के मन में कुछ नाराजगी है और देखना पड़ेगा कि ये नाराजगी जो है वोटिंग के दिन कितना असर लाएगी। रामराज शिंदे, झी मीडिया, मुजफ्फरनगर।
अरे संसार संसार.
बहिणाबाईंची जात्यावरची ओवी म्हणजे.
ZEE24TAAS.